नमस्कार सातियों इस समय हम बहादुरुगर्ट हलका में बहादुरुगर्ट जज्जर रोड पे स्थित सब्जीमंडी है यहां आए हैं यहां के पिछे देख रहे होंगे बुरे हाल हैं यहां लोगों की राए जानते हैं कि अब की बार चुनावी मावल है किसको वोट दे रहे हैं किसको अब की बार बादुरुगर्ट की सरदारी का ताज पहना रहे हैं तो यहां के दुकंदारों से और यहां आने वाली जंता से उनकी राए लेते हैं एक करके आईए चलते हैं आपका शूम नाम सत्पाल आड़ती जी आजा सत्पाल जी एक बात बताईए जैसे सब्जी मंडी का हमने देखा बहुत ही बुरा हाल है जगे जगे पानी बरा है कीचड है सब्जियां सडी हुई सब्जियां भी वही कूड़े के डेर के रूप में पड़ी हैं आवारा पशू घूम रहे हैं तो इसका जिम्मेदार आप यहां के मतलब निगर निगम को फैरा हो गए यहां का जो विदायक राजिंद्र जुन कितने पांच सालों से उसने कोई काम नहीं किया गया बाइशाब यहां पर जो हमारे विदायक जी है राजिंद् भी हमारी एस्टेम के द्वारा सफाई होती है वो दो नॉर्मल हो जाती है पर उपर से जो अगर विदायक जीस पे तो तोड़ा सा देखें कि इसकी सफाय क्या कमी है हमारे में मंडी के अंदर वो सुदर जाए अच्छा बाइसाब जैसे हमने कल राजिंद्र जून से नों ने दुआई दी कि मैं विदान सभा में आवाज उठाता हूं लेकिन उपर सरकार बीजेपी की होने के कारण मेरा बिल पास नहीं हो पाता तो उनके इन दाओं में कहीना कई कोई सच्चाई देख रहे हो आप भाई ये सच्चाई तो बिलकुल है क्योंकि उपर बीजे इसकी सीट है विदान जी की और उपर विजे भी बैठी है तो काम तो मुश्किल होंगे न सच्च तो कहीना कहीं फिर राज इंदर जून के दाओं में सच्चाई देगी वही मैं कोशिस करता हूं लेकिन उपर से बजट मिल नहीं पाता या काम में रुकाउट डाल दी जात दूसरा अभी जैसे चुनाओ नजदीक आ गया बिल्कुल पांस तारी को पूरे हरियाना में वोटिंग होगी आपके हलके से अभी बीजेपी से दिने इसको सिख जी हैं कॉंग्रेस से राजिंदर जून पर पार्टी ने दुबारा परोसा करके उनको टिकट दिया है और ए कि अगर राजिंदर जी जून जी आते हैं वो भी अच्छा है और राजिस जून भी आते हैं वो भी बहुत अच्छा है अगर आपका मानना ही है कि अगर राजिस जून या राजिंदर जून में कोई भी जीता तो जनता की मतलब इसी में अच्छा रहेगा काम करने वाले न अगर दिनेश कोशिक की वज़ा है अगर नरेश कोशिक को टिकट मिलती ना तो थोड़ा सा समीकरण बदल जाता है इलेक्शन का बाकि आज के हाला देखते हैं या तो राजेंदर जूल या राजेश कोई भी विदाय का बादरोगड का बनता है तो मंडी के सुधार के क्या क् कर दो चाहिए तो सफाई का क्योंकि हमारी सबसे ज्यादा की मंडी में रहती है जितनी सबजी आएं किचड है एक बारिश हो गई तो कई कई दिन तक किचड बना रहता है दूसरा यहां पार्किंग की सुधानियां पीछे वारी मंडी में बहुत जादा स्पेस है अगर पर की फैसिलिटी देते जितने भी बंदे सब्जी लेने आते हैं वो कहीं पे भी अपने गाड़िया रोड पे कड़ी कर देते हैं जिसके उज़े से जाम लगता है दूसरा जो यह आवारा पशु गूमते हैं हमारी मंदी में यह बादरुगण में नंदी शाला भी है अगर उनक पे किसी भी इंसानों को चोट नहीं लगेगी जानवर का क्या पता कब किसको चोट मारती इनसे भी जानते हैं थोड़ा सा चुनावी मावल है इस समय तो अंकल जी अभी हरियाना में चुनावी मावल गर्माया हुआ है बादुरगण का हलके में जितने भी परत्याक्सी लेकिन बाहदरुगण माम सोचते हैं अफे सिंग को नए दिलाने के लिए शीला राठी को बोड़ जानी चाहिए अज़ा दूसरा मेरा सवाल ये है कि आपको लगता है कि बही शीला राठी जी के जीतने के बाद जो बाहदरुगण सभजी मंडी के बड़े बुरे आला कही कि चड़े कहीं पसू घूम रहे हैं गाड़ी पार्किंग की कोई सुईदानी है इसमें क्या बदलाव करवाना चाहोगे और लगता हो कर पाएंगी पहले भी नफे सिंग राठी ने सभी मंडी के काफि काम की और किसी ने तो कभी कोई काम किया है और अगर सेला राठी जीत कि माउल है बादूर मेंड़ हलके से आप किसको देख रहें जीत तो कौन जीत सकता है मुकाबला सबका ऐसे देखा है तो हाथ का निशान जाता है अजा मतलब मुकाबला बराबर का है लेकिन हाथ को आप मान जोगे मजबूती से अपना दावा पेश कर रहा है आज जिस हिस पबलिक का होजूम है तो जैसे अभी मुखे रूप से चार प्रत्याक्सी है बीजेपी कॉंग्रेस इने लो और एकी निर्दलिया इन में से आपस में दो में कडी टककर रहने कि इसकी उमीद है बीजेपी और इनकी निर्दलिया और बीजेपी तो आप दिल से किसको चाते आपका शुब नाम भी खाड़ी है अच्छा जी यह बताईए कि चुनावी मावल है इस समाप बादरुगड अलके से किसकी जीत देख रहे हैं कौन जीत सकता है जीत में तो उन विदायक ही दिख रहे हैं जघंडर जून यह दिख रहे है जow अभी मूझूदा विदायक है वही दूबारा जीत कि आ सकते हैं है बाकि जो तीन और हैं एक कि निर्दलिया है एक बीजेपी से हैं एक इनेलो से हैं इनकी जीत की कितनी संभाव नहीं लग रही है तो उससे आपकी क्या मांगे रहेंगे मंडी में या बादरुग डलके में क्या सुधार करना सी उनको सुधार तो पहले से उत्ता था मंडी में अब तो दो घंटा में निकल जा रहा है कि और अन्य कोई किसी परकार की प्रेशन नहीं कोई धन्यवाद दें आजी अंकल जी नमस्कार क्या नाम आपका आप यहीं मंडी में काम करते हो या सब्जी लेने आए हो अंकल जी चुनावी मावल है बादरुग सब्सक्राइब करते हैं तो आप पहले क्या काम करें जन्ता के लिए जन्ता के लिए जो काम है अपना गरीबाद में बज़्दान रखना जाननी रखना नहीं देखो तो गरीब होया आमीर और रोड पे तो वह भी चलता आमीर भी वहाटी लेकर चलता है जैसे रोड है इसकी आलत दस साल से बिलकुल खराब है तो यहीं कह रहा हूं कि जन्ता आप क्या चाहोगे वह जीते तो क्या काम उनको पहले करना चाहिए वह पहले ज़रूरी है रोड बना रहा जो टूटे भूटे वह सुधार करों का चाहिए जो भी विदायक बनके आता तो पहली आपकी मांग यहीं कि रोडों का सुधार क्यार जाए धन्यवाद अंगल और आपका शूब नाम अजय पॉल अजय जी एक बाद बताई है चुनावी माहूल है और काफी गर् जो है नफिराटी जो उनकी पतनी है इस समय मैदान में आपको लग रागे वो जीत के आएंगी अजय उनके जीतने के बाद आप सबसे पहला काम क्या करवाना चाहिए कि बादरुगण में किस चीज़ की सबसे ज्यादा हो सकता कि यह काम जरूर होना चाहिए सब्जी मंडी में क्या सुधार होना चाहिए चाहिए उनको हटाया जाना चाहिए और मंडी के अंदर जो दुकंदार बैठे हैं यहां पब्लिक को आना चाहिए तो अगले दुकंदार बाई हमारे पास नरेश कुमार जी है तो नरेश कुमार बाई यह बताओ अभी बादरुगण में चुनावी माहूल दरमाया हुआ है और चार प्रत्याक्सी हैं जिनका लोग दावा कर रहे हैं में से कोई भी जीत सकता आपको क्या लगता है कौन जी ही दे रहा है उससे दो कांगरेश का जोर जादा है क्योंकि बीजेपी का जो कंडिडेट था उसकी टिकट बदलने के एकार बहुत प्रभाव करिया अच्छा यदि टिकट नहीं बदलती और टिकट दोबारा से नरेश को सिक जी कोई मिलती तो कुछ टक्कर हो सकती थी पू नरेश कुमार जी क्या चाहेंगे क्या सबसे पहला काम बादरुगड में सुधार होना चीए सबसे मैन बात हो हमारी सबजी मंडी का ही ले लो सबसे पहले यह इससे भरस्ट काम को कहीं भी नहीं दिखाए दिया पूरे अर्याने में मंडिया देखी हैं लेकिन इससे गंदा फिलाल राजिंदर जून विदायक हैं तो कंबीनेशन बैठनी रहा है इस इससाफ से तो फिर दिनेश को सिको जिताना चीए बिल्कुल बिल्कुल यही तो कह रहे हैं जो आटी सताम आती है उसी का मेले पड़े तो हमें भी बादा होता है तो आप चैनल के मादम से आने वा पार आएगी तो सबसे पहले नाजमंडी और सबजी मंडी इसका सुधार होगा उनसे पहले को सुधार है यह पादा किया हुना चलो जी तो यह थे नरेश भाई इनोंने अपनी समश्याएं भी बताई और विदायक अगर कोई बनता है तो उनसे क्या चाहते हैं पहला का मो अगले दुकंदार वाई इनका भी नाम नरेश है और ये इनसे हम पूछेंगे पहले तो चुनावी माहूल के बारे में के बादरुगण में क्या लग रहा है इनको कौन जीत के आ सकता है तो नरेश कुमार जी चार प्रत्याक्सी मैदान में ऐसे खड़े दो दावा कर रहे आपको लग रहा है कि जीतने के अधिक चांस है अच्या मंडी में क्या कुछ अभी कमियान नजर आ रही है तो दिन को आप सोत रहे होगे विदायक बनने के बाद सबसे पहले मंडी की यह यह कमियान है और वो दूर करे ऐसा जी मंडी की सो यह आलत यह करोना के बात में मंड लोग पूछे परेशान रहे है अब यह जो आगला साइड है वो साइड है जमीदार किसान का किसान अपना समान जाए रहा पेचे वो साइड आड़ती और मार्केट कमेटी मिलकर वो सारी जंगह किराइब देदी है वो बार के आदि में लिए अगर बठा दी है उनकी जंग है वे लेक है वे खाते हैं हम लोग जी गोल में तो किरा जेते हैं शन आठ से किरा जेने हैं लगे थे पंदरा सुर्पिया अर्मिया साड़ी तीन लाग कर भी जाती है तो यह जो हालात आप बता रहे हो इन हालातों को लेके मंटी के मैं जैसे मतलब परदान भी होंगे संस् अप्लिकेशन उन्होंने नों का कि मेरे पास तो तो नहीं है मैं उस्टे बात कर लूगा उन्होंने इसे मैडम से बात की होगी मैडम ना अंबला जी है अब तुम आजाओ हम वहापर चले गया और तर साथ इन जो परतांते में देगे वहां हमारे को बता बी यह करोई है कर हम अपनी जाए गया हमारा फैसला नहीं हुगा हम उठके बाद जाए इन मसे एक दो आड़ की जो चार रहे हैं जो किराइब बठा रहे हैं मुझे दो नहां बर कि देगी मैं अपनी किराइब नहीं बठांगा और भी किसी आड़ती ने कोई अमल नहीं किया मैडम ना हमारे तो अगर आप सब कुछ यह सोच रहे होगे डी सी सा भी कर देंगे तो फिर विदायक से तो काम करवाना है उनसे बोलने का फिर क्या फायदा ऐसा है जी हम आपनी मर्जी अर्ताल नहीं कर सकते हैं मार्केट कमेड़ी में देके पास करवा ला है जी मारा ही चैर दिन के अंद तो बाई बादरुगर सबस्टी मंडी से यह थे हमारे साथ भाई नरेश कुमार और भाई नरेश कुमार के साथ जितने भी दुकंदारों से उनसे बात की उन सब की एक इमांगे की डिमांड है कि जो यहां आगे वह तीन सैट डली हुई है वह केवल किसान होगी वहां अगे अपना मतलब बेच सकते हैं कोई अवे दुकंदार वावैट के नी बेच सकता वो सिस्टम वहाँ से खतम करवाना चाहते हैं क्योंकि उनकी वज़े से इनका माल यू का यू रख्या रहता है जो पहले ये 400-400 किलो सब्जी बेच देते थे आज 50-60 किलो भी बेचना दू यही मांग है कि वहां से वो जो अवेद काम हो रहा है अवेद दुकंदार बैठे हैं उनका वहां से अटाया जाए यही इनकी बादरुगड सब्जी मंदी से मेरी पहचान चैनल से मैं ललित वार्द्वाज अपने साती दीपक बोत्तम के साथ धन्यवाद